हेलो बच्चो ओनलाइन क्लास में आपका स्वारत है बच्चो आज हम पढ़ेंगे बचन किसे कहते हैं बच्चो शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेक होने का पता चलता है उसे बच्चन कहते हैं बच्चो शाब्द के जिस रूप से न हमको उसके एक या एक साधिक होने का बोध होता है या पता चलता है उसे बचन कहते हैं बचन को न संख्या भी कहते हैं और बचन बचन दो प्रकार के होते हैं एक बचन और बहु बचन एक बचन को इंग्लिश में similar number कहते हैं और बहु बचन को इंग्लिश में plural number कहते हैं तो बच्चो आज हमने जाना कि बचन किसे कहते हैं आशा है आपको समझ में आया होगा धन्यवाद